पहली और दूसरी तारीख, एक और दो तारीख में धन के प्रति सावधान रहें, किसी का देन लेन ना करें, क्योंकि इस समय पर आपको नुकसान होने की संभावना रहेगी। तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, ये छह दिन आपके लिए बहुत सुंदर और सुखद हैं। इसके अंदर परिवार के अंदर उत्सव होगा, उल्लास की प्राप्ति होगी, खुशियां मनाई जाएंगी, धन के रास्ते खुलेंगे और सारे परिवार वाले इस समय पर प्रसन्नता का अनुभव करेंगे। लेकिन इसके साथ ही अब आप जो है नौ, दस, ग्यारह तारीख ये आपके लिए थोड़ी सी चिंताएं पैदा करेंगी। अकारण चिंता कि किसी भी ऐसे समाचार आपको प्राप्त हों जिससे कि मन के अंदर चिंता हो जाए, तो उस समय पर दूध का दान करके और आप इस समय पर इसका लाभ ले सकते हैं। बारह और तेरह तारीख ये पढ़ने वालों के लिए बहुत बढ़िया है, बाकी तो सभी के लिए बढ़िया है, चाहे वो किसान है, मजदूर है, व्यापारी है, नौकरी पेशा है। ये बारह तेरह तारीख आपके लिए वृष राशि वालों के लिए अच्छा परिणाम देंगी। लेकिन चौदह, पंद्रह और सोलह तारीख ये कहीं ना कहीं शत्रुता उत्पन्न कर सकती है, इसलिए उसके प्रति आपको सावधान रहना होगा। सत्रह अट्ठारह तारीख ये आपके लिए व्यापार के लिए और साझेदार के लिए, चाहे वो जीवन साथी है या व्यापार का साथी है, उनसे उनके साथ में अच्छा तालमेल बना करके रखेंगे। उन्नीस और बीस तारीख ये आपके लिए स्वास्थ्य के लिए थोड़ी नाजुक रहेगी, तो उसका उसकी सावधानी बरतें। और इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस तारीख ये जो क्रमशः आपके छह दिन हैं, ये आपकी उन्नति के लिए, प्रसन्नता के लिए, धनागम के लिए बहुत और राजकीय सहयोग के लिए बहुत ही बढ़िया परिणाम देने वाले हैं। इसके साथ आपका सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस तारीख इसके अंदर आपको सावधान रहना होगा। किसी भी प्रकार का देन लेन आप इसमें ना करें, वरना पैसा आपका फंस सकता है, डूब सकता है, कहीं इन्वेस्ट आप ना करें। लेकिन तीस और इकतीस ये आपके लिए बहुत ही सुंदर परिणाम देने वाला है। बाकी जानकारियों के लिए नंबरों से संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं हैं वो आप अर्पण करके जिस भी विषय में आपको जानकारी चाहिए वो जानकर के लाभ ले सकते हैं। नमस्कार।